हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय शब्द vichaar। हिंदी व्याकरण में शब्द क्या है, आइए जानें। तो बच्चों, शब्दों का भाषा में महत्वपूर्ण स्थान है। शब्द वर्णों को मिलाकर बनते हैं। वर्णों का मेल इस प्रकार होना चाहिए जिन्हें मिलाकर बने शब्द का कोई अर्थ अवश्य निकलता हो। जैसे कि क जमा ल जमा म बराबर कलम, और कलम का अर्थ है लिखने का एक साधन। क जमा म जमा ल बराबर कमल, अर्थ है एक फूल। म जमा क जमा ल मकल, अर्थ है कुछ नहीं। ल जमा क जमा म लकम, और अर्थ है कुछ नहीं। तो बच्चों, दो शब्द ऐसे हैं जिनका अर्थ है और दो शब्द ऐसे हैं जिनका कोई अर्थ नहीं है। तो शब्दों को क्रमबद्ध ढंग से मिलाकर वाक्य बनता है और वाक्यों से ही भाषा का निर्माण होता है। इस प्रकार बच्चों, दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। यानी कि जब वर्ण दो हो या दो से अधिक हो, जब वो सब एक साथ मिल जाते हैं और एक सही शब्द बनाते हैं जिसका कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है, उसी को हम शब्द कहते हैं। ये भी याद रखिए बच्चों कि प्रत्येक शब्द वर्णों के मेल से ही बनता है। शब्द भाषा की स्वतंत्र इकाई है। प्रत्येक शब्द का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है। अगर कोई अर्थ नहीं है, इसका मतलब वो सही शब्द नहीं है। आगे पढ़ते हैं बच्चों, पद क्या है? तो प्रायः लोग शब्द और पद को एक जैसा ही समझते हैं, लेकिन व्याकरण की दृष्टि से इन दोनों में अंतर है। यानी कि बच्चों, शब्द और पद दोनों अलग-अलग होते हैं। शब्द की स्थिति वाक्य से बाहर होती है। वाक्य में प्रयोग होने पर वह शब्द पद कहलाने लगता है। यानी कि बच्चों, शब्द की जो स्थिति होती है वो वाक्य में नहीं होती है, शब्द अपने लिए स्वतंत्र होता है। लेकिन जब हम शब्दों का प्रयोग वाक्य में करते हैं तब वो पद कहलाता है। ये अंतर है शब्द और पद में। जैसे कि बच्चों, जब कोई शब्द किसी वाक्य में प्रयुक्त होता है तो वह व्याकरण के नियमों में बंध जाता है। वह व्याकरण को नियमों का उल्लंघन नहीं कर सकता। जैसे कि मेरा प्रिय क्रिकेट खिलाड़ी विराट कोहली है। खिलाड़ियों की एक टीम दक्षिण अफ्रीका गई। तो बच्चों, आपने देखा कि खिलाड़ी शब्द एक है, परंतु व्याकरण के नियमों में बंध जाने के कारण इस शब्द के रूप में थोड़ा परिवर्तन करना आवश्यक हो गया है। अतएव जब कोई शब्द किसी वाक्य में प्रयुक्त होता है तो वह पद कहलाता है। ध्यान रखें बच्चों, जो भी शब्द वाक्य में प्रयोग होते हैं उन्हें हम पद कहते हैं।
आइए पढ़ें शब्दों का वर्गीकरण, यानी कि शब्दों को अलग-अलग वर्गों में बांटा गया है। तो हिंदी भाषा का शब्द भंडार भी बहुत विशाल है, जिसे मुख्य रूप से निम्नलिखित चार आधारों पर बांटा गया है। पहला है उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर, दूसरा है रचना या बनावट के आधार पर, तीसरा अर्थ के आधार पर और चौथा प्रयोग के आधार पर। तो बच्चों, चार तरह से हमने शब्दों को बांटा है। तो आइए एक एक करके चारों के बारे में पढ़ें। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। तो उत्पत्ति के आधार पर शब्दों को चार भागों में बांटा गया है बच्चों। जो उत्पत्ति है शब्दों की वो भी चार भाग में है। सबसे पहली है तत्सम शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द मूल रूप से हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों प्रयोग किए गए हैं, वे तत्सम शब्द कहलाते हैं। यानी कि बच्चों, हिंदी भाषा में संस्कृत के जो शब्द हम प्रयोग में लाते हैं वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे कि दुग्ध, घृत, अग्नि, बघीर, ग्रंथि, कर्पूर, मयूर, कंटक, वत्स, स्वर्ण आदि। ये सभी संस्कृत के शब्द हैं जो हिंदी भाषा में प्रयोग होते हैं। दूसरा है तद्भव शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द कुछ रूप परिवर्तन के साथ हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। जैसे दूध, घी, आग, बहरा, गांठ, कपूर, मोर, कांटा, बच्चा, सोना आदि। तो बच्चों, संस्कृत के शब्दों को हम रूप परिवर्तन कर देते हैं और उन्हें हम हिंदी शब्दों में प्रयोग करते हैं, यानी कि हिंदी की भाषा में उन शब्दों का प्रयोग करते हैं। इन्हें हम तद्भव शब्द कहते हैं। तो आइए पढ़ते हैं कुछ अन्य तत्सम और तद्भव शब्द कि तत्सम यानी संस्कृत के शब्द और उनका रूप परिवर्तन करके हमने उन्हें बनाया तद्भव शब्द। तो तत्सम शब्द है अक्षी, अक्षी का तद्भव शब्द है आंख, मृतिका मिट्टी, आश्चर्य अचरज, उच्च ऊंचा, अंगुष्ठ अंगूठा, कर्ण यानी कि कान, दंत दांत, नासिका नाक, दधि दही, नव नया, पक्षी पंछी, पितृ पिता, घृत घी, पुत्र बेटा, अश्रु आंसू, उलुक उल्लू, रात्रि रात, प्रस्तर पत्थर। तो बच्चों, ये कुछ ऐसे तत्सम और तद्भव शब्द हैं। अगला है देशज शब्द। जो शब्द देश के विभिन्न प्रांतों में यानी कि अलग-अलग क्षेत्रों में प्रचलित बोलचाल की भाषा में हिंदी में आए हैं वे देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे कि खिड़की, लोटा, इडली, पेटी, तौरई, चुन्नी, खटपट आदि। ये सब हमारे देश के शब्द हैं, हमारे देश में बोले जाते हैं, इसे हम देशज शब्द कहते हैं। अगला है विदेशी शब्द।
हिंदी भाषा में बहुत से विदेशी शब्द प्रचलित हैं, जो शब्द विदेशी संपर्क से हिंदी भाषा में आ गए हैं, वे विदेशी शब्द कहलाते हैं, जैसे कि गिलास, school, station, engine, bulb, tube, scooter आदि। ये बच्चों विदेशी शब्द हैं, लेकिन इनका प्रयोग हम हिंदी भाषा में करते हैं। कुछ अन्य विदेशी शब्द पढ़ते हैं, जैसे सबसे पहला है अंग्रेजी शब्द, engine, college, television, doctor, pencil, pen, football, bottle, machine, radio, letter box आदि। ये हमारे अंग्रेजी शब्द हैं जिन्हें हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं। पुर्तगाली शब्द जैसे आलू, कमरा, कमीज, काजू, गोदाम, कारतूस, गमला, बंदूक, तौलिया, साबुन, तिजोरी, प्याला, पादरी आदि। अरबी शब्द अमीर, अल्लाह, इस्तीफा, कलम, कागज़, किताब, गरीब, कैदी, नज़र, इल्ज़ाम, ईमान, इज्जत आदि। फारसी शब्द आसान, दारोगा, ज़माना, कबूतर, कमज़ोर, कारखाना, अमरूद, मुफ्त, जहर, खूबसूरत, बंदूक आदि। तुर्की शब्द जैसे कैंची, कुली, खंजर, कुर्ता, लाश, खच्चर, चम्मच, चाकू, बेगम, चेचक, तोप, गलीचा, सराय आदि। फ्रांसीसी शब्द जैसे इंजीनियर, कर्फ्यू, पुलिस, बिगुल, कारतूस, कूपन, काजू आदि। तो बच्चों ये कुछ ऐसे अलग अलग शब्द हैं जो विदेशी शब्द हैं और इनका इस्तेमाल हम करते हैं हिंदी भाषा में। आइए पढ़ते हैं अगला, रचना या फिर बनावट के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। तो बच्चों रचना या आधार बनावट के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। पहला है रूढ़ शब्द, किसी विशेष अर्थ में प्रयोग होने वाले ऐसे शब्द जिनके टुकड़े करने पर कोई अर्थ नहीं निकलता है, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे फल, फल एक शब्द है, अगर हम इनका टुकड़ा कर देंगे, अलग-अलग कर देंगे तो कोई अर्थ नहीं निकलेगा। फ जमा ल, घर, घ जमा र, घोड़ा, घो जमा डा, पानी, पा जमा नी। तो इन्हें हमने अलग अगर किया तो इसका कोई अर्थ ही नहीं होगा, तो इन्हें हम कहेंगे रूढ़ शब्द। अगला है यौगिक शब्द, दो या दो से अधिक शब्दों या फिर शब्दांशों के मेल से बनने वाले शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे विद्या जमा आलय विद्यालय, डाक जमा घर डाकघर, रसोई जमा घर रसोई घर, और गुरु जमा द्वारा गुरुद्वारा। तो बच्चों दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से जो शब्द बनते हैं उन्हें हम यौगिक शब्द कहते हैं। याद रखिए बच्चों कि यौगिक शब्दों के सार्थक खंड किए जा सकते हैं, यानी कि जब हम उन्हें तोड़ें या उनके टुकड़े करें तो वो अलग-अलग जो टुकड़े किए हुए शब्द हैं वो भी सही होते हैं। यौगिक शब्दों की रचना उपसर्ग, प्रत्यय, संधि या समास के द्वारा होती है।
तीसरा है योगरूढ़ शब्द। दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के मेल से बने ऐसे यौगिक शब्द जो अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ का बोध कराते हैं, वो शब्द बच्चों योगरूढ़ शब्द कहलाते हैं। यानी कि दो ऐसे शब्द जो जुड़कर एक अलग अर्थ बनाते हैं, अलग शब्द बनाते हैं और उनका भी एक अलग ही अर्थ होता है। जैसे पंकज, पंक जमा ज, अर्थात कीचड़ में जन्म लेने वाला, इसका अर्थ ये है। लेकिन कमल जो है एक अलग अर्थ बना दिया है, तो ये एक योगरूढ़ शब्द है। दशानन, दस जमा आनन, यानी कि दस मुख वाला, तो दस मुख वाला कौन हुआ? रावण। तो एक अलग अर्थ बनाया, अलग विशेष अर्थ दे दिया। लंबोदर, लंबा जमा उदर, अर्थात लंबे उदार यानी पेट वाला, और कौन है? गणेश। तो बच्चों ये उदाहरण है हमारे योगरूढ़ शब्द के। तीसरा है अर्थ के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। तो बच्चों अर्थ के आधार पर शब्दों के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, पहला सार्थक शब्द और दूसरा निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का कुछ अर्थ होता है उन्हें सार्थक शब्द कहते हैं, जैसे बचपन, स्वतंत्र, वृद्ध, कमल, आकाश आदि, इनका अर्थ है, इसीलिए सार्थक शब्द है। निरर्थक शब्द यानी जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं, जैसे कि स्तप, वाणी, यट, नलक आदि। तो इसके कोई अर्थ ही नहीं है, ये है निरर्थक शब्द। तो याद रखिए बच्चों, व्याकरण में केवल सार्थक शब्दों का ही अध्ययन किया जाता है, निरर्थक शब्दों का अध्ययन हम नहीं करते। अर्थ के आधार पर सार्थक शब्दों को निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। सबसे पहला है एकार्थी शब्द। जिन शब्दों का केवल एक ही अर्थ होता है उन्हें एकार्थी शब्द कहते हैं। एकार्थी यानी एक अर्थ वाला, जैसे सड़क, रोटी, आग, दही, बिल्ली, मेज, दूध, धूप, सूरज, मोर, कपड़ा आदि। तो इन शब्दों का एक ही अर्थ है, ये है हमारे एकार्थी शब्द। अगला है अनेकार्थी शब्द। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें हम अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे कनक, कनक सोना भी होता है और धतूरा भी। फल, लाभ भी है, परिणाम भी है, गुण भी है। तो एक शब्द के बहुत सारे अर्थ हैं। कल यानी मशीन और आने वाला या बीता हुआ कल, और धुन यानी संगीत की धुन और लगन। पर्यायवाची शब्द, वे शब्द जो एक जैसा अर्थ प्रकट करते हैं पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। जैसे आकाश, आकाश को बच्चों हम अंबर, गगन, आसमान, नभ ये भी कह सकते हैं और सभी का अर्थ भी समान ही है। सूरज, सूर्य, रवि, दिनकर, भानु, भास्कर। चाँद, चंद्रमा, शशि, इंदु, शेखर। जल, पानी, नीर, जलद, अंबुज। तो वे शब्द जो एक जैसा ही अर्थ बता रहे हैं वो पर्यायवाची शब्द है। विलोम शब्द यानी जो शब्द एक दूसरे का विपरीत या उल्टा अर्थ बताते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। जैसे गुण का विलोम यानी उल्टा अवगुण, अच्छा बुरा, ऊँचा नीचा, छोटा बड़ा, रात दिन, काला सफेद, धनी निर्धन, लाभ हानि। तो एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द होते हैं विलोम शब्द। और आखिरी है बच्चों प्रयोग के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। प्रयोग के आधार पर बच्चों शब्दों के मुख्य रूप दो होते हैं। एक है विकारी शब्द। विकारी का मतलब ही है परिवर्तन। तो बच्चों वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार या फिर परिवर्तन होता है, विकारी शब्द कहलाते हैं। ये बच्चों संख्या में चार होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। विशेष जानकारी बच्चों ये है कि इनके विषय में आप अगले अध्यायों में विस्तार से अध्ययन करेंगे। अगला है अविकारी शब्द। वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार यानी कि परिवर्तन नहीं होता, अविकारी शब्द कहलाते हैं। ये भी बच्चों संख्या में चार होते हैं, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मयादि बोधक। विशेष जानकारी बच्चों ये है कि इनके विषय में भी आप अगले अध्यायों में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो ये चौथा प्रयोग के आधार पर विकारी शब्द और अविकारी शब्द है। आइए दोहराएँ। वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। मुख्यतः चार आधारों पर शब्दों को वर्गीकृत किया गया है। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर, अर्थ के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्दों के चार भेद हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। रचना या बनावट के आधार पर शब्दों के तीन भेद हैं, ऋण, यौगिक और योगरूढ़। अर्थ के आधार पर शब्दों के मुख्यतः दो भेद होते हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो भेद होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। वाक्यों में प्रयोग किए जाने पर जिन शब्दों के रूप में विकार यानी परिवर्तन आ जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं, और वाक्यों में प्रयोग किए जाने पर जिन शब्दों के रूप में विकार परिवर्तन उत्पन्न नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। तो आशा करती हूँ बच्चों कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।